Good morning to all of you and welcome back to my online classes. I am doctor ASHOK YADAV और आज आइए बात करेंगे हम इस वीडियो सेगमेंट्स के माध्यम से बहुत सारे इंपॉर्टेंट MCQs के विषय में जो रिलेटेड होगा Phylum Protozoa से। ये वीडियो सेगमेंट सभी प्रकार के कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन के लिए बहुत ही उपयोगी होगा, जैसे TGT, PGT, NVS, KVS, LT grade, JIC lecturer, बहुत सारे मेडिकल और पैरामेडिकल तैयारी करने वाले जो स्टूडेंट होंगे जो नीट, जिपमर, एम्स दे रहे हैं, साथ ही साथ B.Sc. Nursing का प्रिपरेशन कर रहे हैं, उनके लिए भी बहुत उपयोगी होगा। साथ ही साथ B.Sc. पार्ट वन में पढ़ रहे वो बच्चे जो प्रोफेसर राजेंद्र सिंह रज्जू भैया विश्वविद्यालय प्रयागराज से हैं, उनका जो फर्स्ट पेपर है वो टोटली MCQ है, तो उनके लिए भी ये वीडियो सेगमेंट्स बहुत ही उपयोगी होगा। आइए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो सेगमेंट्स को और जानते हैं क्या है कुछ खास इसमें। सबसे पहला क्वेश्चन जो है, Protozoa is classified on the basis of. Phylum Protozoa को किसके बेसिस पे क्लासीफाई किया गया है? पहला ऑप्शन है न्यूट्रिशन, दूसरा मोड ऑफ लोकोमोशन, तीसरा न्यूक्लियस और चौथा रिप्रोडक्शन। तो इसमें जो सही ऑप्शन होगा बच्चों वो ऑप्शन नंबर बी सही होगा, मोड ऑफ लोकोमोशन, अर्थात प्रचलन अंगों के आधार पर, लोकोमोटरी ऑर्गेनल्स के आधार पर इनको क्लासीफाई किया गया है। बहुत सारे ऐसे प्रोटोजोन्स होते हैं जिसमें locomotory organelles finger like structure होता है, जिसको हम स्यूडोपोडिया कहते हैं, स्यूडोपोडिया पाया जाता है, किसी किसी में सिलिया पाया जाता है, किसी किसी में फ्लैजिला पाया जाता है, किसी किसी में सकर्स पाए जाते हैं, या और बहुत सारे ऐसे जैसे क्लास स्पोरोजोआ की हम बात करें तो इसमें लोकोमोटरी ऑर्गेनल्स का अभाव होता है, वो टोटली क्या होता है, इंडोपैरासाइट होते हैं। तो डिफरेंट प्रकार के प्रोटोजोआन्स में डिफरेंट लोकोमोटरी ऑर्गेनल्स देखने को मिलते हैं। Phylum Protozoa वैसे भी आ, बहुत क्या होता है, सबसे ज़्यादा उसमें आप देखेंगे तो वेरिएशन देखने को मिलता है, तो बहुत ज़्यादा वेरिएशन फीडिंग मटेरियल में आप मोड ऑफ न्यूट्रिशन में भी बहुत वेरिएशन देखने, देखने को आपको पाएंगे। लोकोमोशन के विषय में आप देखेंगे तो बहुत ज़्यादा वेरिएशन देखने को मिलता है। तो Phylum Protozoa में बहुत ज़्यादा वेरिएशन आपको देखने को मिलेंगे। तो यहाँ जो क्वेश्चन का आंसर सही है वो है मोड ऑफ लोकोमोशन, दूसरा ऑप्शन सही है। आइए दूसरे क्वेश्चन की हम बात करते हैं। Chagas disease is caused by. Chaga disease जो होता है एक प्रकार की बीमारी है which is caused by the protozoans parasite. ये प्रोटोजोआन पैरासाइट से होता है और इसका नाम होता है, इसमें ऑप्शन पूछ रहा है कि कौन सा ऑप्शन सही है, चागा डिजीज किसकी वजह से होता है। पहला ऑप्शन है ट्रिपेनोसोमा गैम्बियंस, दूसरा है ट्रिपेनोसोमा रोडेसियंस, तीसरा है ट्रिपेनोसोमा ब्रूसिया और चौथा है ट्रिपेनोसोमा क्रूजी। तो इसमें सही ऑप्शन है ट्रिपेनोसोमा क्रूजी। तो Trypanosoma cruzi is a type of the causative organism of Chaga disease. Chaga disease जो है बच्चों एक प्रकार का, इसको हम अमेरिकन ट्रिपेनोसोमियासिस भी कहते हैं। क्या कहते हैं इसको? इसको हम अमेरिकन ट्रिपेनोसोमियासिस भी कहते हैं। और it is discovered by the Brazilian scientist Carlos Chaga. Brazil के साइंटिस्ट कार्लोस चागा ने इसका इन्वेंशन किया था, इसलिए उन्हीं के नाम पर इसको हम क्या कहते हैं, चागा डिजीज कहते हैं। और ये बीमारी क्या होता है, it is a type of the cardiovascular disease, एक प्रकार की कार्डियोवैस्कुलर डिजीज होता है और ये डाइजेनेटिक पैरासाइट होता है। इसके दो होस्ट होते हैं, प्राइमरी होस्ट के रूप में ह्यूमन होता है और सेकेंडरी होस्ट के रूप में ये किसिंग बग होता है जिसको हम ट्राइटोमा कहते हैं। ठीक बच्चों, तो आप इसको रिमार्क कर लेंगे। इसके दो होस्ट हैं, प्राइमरी होस्ट प्राथमिक होस्ट के रूप में मैन होता है जिसको हम प्राइमरी या प्रिंसिपल होस्ट कहते हैं, और दूसरा सेकेंडरी होस्ट या हम इंटरमीडिएट या वेक्टर होस्ट जिसको कहते हैं वो क्या होता है, ट्रायटोमा होता है। ठीक, तो दो इसमें होस्ट होते हैं, ये डाइजेनेटिक पैरासाइट होता है।
ये बीमारी किसी मच्छर के काटने से नहीं होता, किसी प्रकार के मक्खी के काटने से नहीं होता। It is only transmitted through the faecal material of the kissing bug. ये किसिंग बग के फीकल मटेरियल के द्वारा ट्रांसमिट होता है, ठीक है ना बच्चों। तो किसके द्वारा? किसिंग बग के फीकल मटेरियल द्वारा ट्रांसमिट होता है। तो आप इसको कौन सा ऑप्शन सही करेंगे? ऑप्शन नंबर डी सही है, ट्रिपैनोसोमा क्रूजाई। ये चागा डिजीज किसकी वजह से होता है? Trypanosoma cruzi, which is also known as the American trypanosomiasis. ठीक, एक और इंपॉर्टेंट चीज़ है बच्चों, आप जान लीजिए कि हमारे जो ग्रेट साइंटिस्ट चार्ल्स डार्विन साहब थे, वो भी जब अपने जहाज यात्रा से वापस आए थे तो इनको भी इस, इसका इन्फेक्शन हो गया था। ये भी चागा डिजीज से ही संक्रमित थे। अल्टीमेटली कुछ दिनों बाद ये क्या हो गए थे, मर गए थे इसी बीमारी से, अर्थात इनको भी क्या हो गया था, चागा डिजीज हो गया था। ठीक, आइए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री के विषय में। Transmission of infection caused by the Loa loa is through. Loa loa बीमारी किसकी वजह से होता है? तो बच्चों ये लोआ लोआ बीमारी प्रोटोजोआ से रिलेटेड नहीं होता है, ये एक निमेटोड्स की वजह से होता है। जैसे आप फाइलेरियन पैरासाइट्स में आप पढ़ेंगे वुचेरेरिया बैंक्रॉफ्टी, ठीक उसी प्रकार से हमारा जो वीडियो सेगमेंट्स है बच्चों, आप प्लेलिस्ट में जाएंगे और हमारा पैरासिटोलॉजी पढ़ेंगे तो पैरासिटोलॉजी में हमने इसको पढ़ाया है बहुत अच्छे से। तो Loa loa is a type of the disease which is caused by the nematodes, और ये आँख में पाया जाता है। आँख में ये, ये ऑर्गेनिज्म जो है, ये लोआ लोआ जो बीमारी है बच्चों, ये क्या होता है, आँख में ये निमेटोड्स पाए जाते हैं। तो यही पूछ रहा है क्वेश्चन कि ये Loa loa, the transmission of infection caused by the Loa loa is through किसके द्वारा होता है? पहला है क्रासॉप्स स्पीसीज, दूसरा है एनाफिलिज स्पीसीज, तीसरा है क्यूलेक्स स्पीसीज और चौथा है मस्का डोमेस्टिका। इसमें सही ऑप्शन जो है बच्चों वो पहला है क्रासॉप्स स्पीसीज की वजह से होता है। ठीक, आइए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर के विषय में। Fission a method of the reproduction is commonly found is. Fission एक प्रकार का रिप्रोडक्टिव मेथड है, ये किस में पाया जाता है? पहला है प्रोटोजोआन्स में, दूसरा हेलमिन्थीज में, तीसरा एनिलिड्स में और चौथा है ऑल ऑफ the above. तो इसमें जो सही ऑप्शन होगा बच्चों ऑप्शन नंबर वन सही होगा, प्रोटोजोआन्स में। तो ये जो फिजन होता है ये क्या होता है, it is a type of the asexual multiplication है। क्या बच्चों, ये एसेक्सुअल मल्टीप्लिकेशन होता है जिसमें जितने भी ऑर्गेनेल्स होते हैं वो डुप्लेक्स फॉर्म में हो जाते हैं, वो डबल डबल हो जाते हैं, अर्थात उनका सेम कॉपी बन जाता है, जिसको हम क्या कहते हैं, डुप्लीकेशन भी कहते हैं। It is a type of the asexual reproduction. Fission क्या है, एक प्रकार का एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है जिसमें विखंडन हो जाता है, ठीक ना, और ये डुप्लेक्स फॉर्म में देखने सभी ऑर्गेनल्स क्या होता है बिल्कुल सेम डिक्टो कॉपी बन जाते हैं और ऑर्गेनिज्म दो डिवाइड, दो बराबर भागों में डिवाइड हो जाते हैं। ठीक, तो ये क्या होता है, एसेक्सुअल मल्टीप्लिकेशन फेज देखने को मिलता है और ये किसमें होता है, Phylum Protozoans में। आइए क्वेश्चन नंबर पाँच की बात करते हैं। Mode of nutrition in amoeba is. Amoeba में जो मोड ऑफ न्यूट्रिशन पोषण की जो विधि होती है किसके द्वारा होता है? पहला है सेप्रोजोइक, दूसरा है होलोफाइटिक, तीसरा है कैप्रोजोइक और चौथा है होलोजोइक। तो अमीबा में जो मोड ऑफ न्यूट्रिशन होता है बच्चों वो कैसा होता है, जंतुसम होता है, होलोजोइक होता है। ठीक, तो होलोजोइक मोड ऑफ न्यूट्रिशन किसमें पाया जाता है, अमीबा में। अगर यही होलोफाइटिक की बात करें तो यूग्लिना में होलोफाइटिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन देखने को मिलता है, साथ ही साथ सेप्रोजोइक भी यूग्लिना में देखने को मिलता है। कैप्रोजोइक मोड ऑफ न्यूट्रिशन जो मल भोगी होते हैं, जैसे हम खरगोश की बात करें तो वो कैसा होता है, कैप्रोजोइक होता है। ठीक, तो mode of nutrition amoeba option number D सही होगा, होलोजोइक मोड ऑफ न्यूट्रिशन देखने को मिलता है।
अगला है sol gel theory explain locomotion of amoeba was propounded by. Sol gel theory किसने दिया था? तो सॉल जेल थ्योरी बच्चों सबसे पहले जो प्रोफाउंड किया था, it was first reported by the Hyman. किसने दिया था? हाइमन साहब ने दिया था, ठीक, H Y M A N, Hyman साहब ने सबसे पहले इसको क्या किया था, दिया था। बाद में इस पर मास्टर पार्टी ने भी काम किया था, लेकिन पहला श्रेय जाता है जो सबसे पहले रिपोर्टिंग किया था, सबसे पहले इन्वेंट किया था in the form of the locomotion in amoeba, तो कौन है बच्चों? वो है हाइमन साहब ने, जिन्होंने सॉल जेल थ्योरी दिया था, ठीक। It is so much important. अगला आइए हम बात करते हैं nutrition in amoeba is. Amoeba में न्यूट्रिशन डबल बार अर्थात रिपीट कर गया है। तो अमीबा में जो अभी अभी हमने बताया कि अमीबा में जो न्यूट्रिशन होता है बच्चों वो कैसा होता है, होलोजोइक मोड ऑफ न्यूट्रिशन देखने को मिलता है। कैसा? होलोजोइक मोड ऑफ न्यूट्रिशन देखने को मिलेगा, ठीक। आइए क्वेश्चन नंबर आठ की बात करते हैं। Eight, skeleton of which of the following groups of protozoans forms an important constituents of the sedimentary rocks. बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बच्चों। तो सेडिमेंट्री रॉक के रूप में ये कह रहा है कि the skeleton of which of the following groups of the protozoans form an important constituents of the sedimentary rock. तो ये ऑप्शन नंबर कौन सा होगा? ये सभी सही हैं, ऑप्शन नंबर डी सही है, इसमें सभी हैं, ठीक। फोरामिनिफेरा ओनली, इधर है हीलियोजोआ और इधर रेडियोलेरिया। तो ये सभी क्या होते हैं बच्चों, ये सेडिमेंटेशन अर्थात सेडिमेंट्री रॉक बनाने के लिए क्या होते हैं, रिस्पॉन्सिबल होते हैं। इनके जो स्केलेटन होते हैं प्रोटोजोआन्स के जो स्केलेटन, इस ग्रुप के जो स्केलेटन होते हैं, ये सब सेडिमेंट्री रॉक को बनाने के लिए क्या होते हैं, इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं, ठीक। तो इसमें ऑप्शन नंबर डी सही होगा, सभी सही है। अगला क्वेश्चन है बच्चों, Monocystis is a parasite of. Monocystis किसका पैरासाइट है? ऑप्शन है पाइला, दूसरा है नेरिस, तीसरा है हिरुडिनेरिया और चौथा है यूटाइफियस। तो इसमें सही ऑप्शन जो होगा बच्चों यूटाइफियस, अर्थात अर्थवर्म का क्या होता है ये, ये पैरासाइट होता है। तो monocyte is the parasite of, ये किसका पैरासाइट है? अर्थवर्म का होता है, जिसको हम यूटाइफियस भी कहते हैं। क्या कहते हैं? यूटाइफियस भी कहते हैं। तो इसमें ऑप्शन नंबर डी सही होगा। आइए क्वेश्चन नंबर दस की बात करते हैं। Suctoria is a class of the phylum. Suctoria किस फाइलम का क्लास होता है, है? तो ये प्रोटोजोआ क्लास का फाइलम है, है ना। सक्टोरिया जैसा कि बहुत सारे ऐसे जो सकिंग करते हैं, तो Suctoria is the class of the phylum Protozoa, इसमें ऑप्शन नंबर ए सही होगा, ठीक। तो सक्टोरिया किस क्लास, जो सक्टोरिया क्लास है किस फाइलम के अंतर्गत आता है? Phylum Protozoa के अंतर्गत आता है, ठीक। अगला क्वेश्चन है, ये एक एसर्शन रीजन टाइप का क्वेश्चन है बच्चों। तो इसमें क्वेश्चन किया जा रहा, किया जा रहा है consider, consider the following statement. पहला है एसर्शन में दिया गया protozoa belong to the protista, दूसरा है प्रोटोजोआ आर यूनिसेलुलर। क्वेश्चन का पूछ रहा है select the correct answer using the code codes given below. पहला है both assertion and reason are true and reason is the correct explanation of assertion. दूसरा है both A and R are true but R is not correct explanation of A. तीसरा है A is true but R is false. चौथा है A is false but R is true. इसमें जो सही ऑप्शन है बच्चों ऑप्शन नंबर बी सही होगा।
इसमें क्वेश्चन पूछ रहा है Protozoa belongs to Protista, Protozoa तो प्रोटिस्टा से बिलोंग्स करता है। दूसरा कह रहा है Protozoa are unicellular, Protozoa unicellular तो है लेकिन आगे की कड़ी स्पष्ट नहीं है। Protozoa are unicellular but eukaryotic, protozoans जो होते हैं वो यूनिसेलुलर होते हैं लेकिन यूकैरियोट होते हैं, क्योंकि यूनिसेलुलर और प्रोकैरियोट के रूप में मोनेरा होता है, और यूनिसेलुलर अगर यूकैरियोट लिखा रहेगा तब ये करेक्ट क्वेश्चन माना जाएगा। अब ये क्वेश्चन पूर्ण रूप से कंप्लीट नहीं है, इसलिए ऑप्शन नंबर ए तो सही है, प्रोटोजोआ बिलोंग्स टू प्रोटिस्टा, ये सही है, असर्शन सही है, लेकिन रीजन इसका जो है करेक्ट एक्सप्लेनेशन नहीं दे रहा है। ठीक, तो इसमें कौन सा ही ऑप्शन होगा, ऑप्शन नंबर बी सही होगा। ठीक बच्चों, यहाँ देखिए दिया भी है Protozoa belongs to the Protista is the correct, पहला सही है, और आर में दे रहा है Protozoa are unicellular but eukaryotes, यहाँ स्पष्ट कर दिया ये क्या है, यूकैरियोट्स हैं। Reason it not satisfactory explanation, अर्थात जो रीजन दिया गया है ये सेटिस्फैक्ट्री एक्सप्लेनेशन नहीं दे रहा है, इसलिए इसमें ऑप्शन नंबर बी सही होगा। तो आप इसको रिमार्क कर लेंगे कि Protozoa belongs to the Protista ये सही है, और साथ ही साथ ये क्या होता है, यूनि-, यूनिसेलुलर यूकैरियोट्स होते हैं ये। ठीक, it's so much important. आइए क्वेश्चन नंबर बारह की बात करते हैं। Cephalopoda is the class of the animals in which the, पहला है option head is located on the foot, दूसरा है head is fused with the thorax, तीसरा है foot is located on the head, चौथा है notochord extends up to the head. तो ये सिफेलोपोड्स जो होते हैं बच्चों ये भी Phylum Protozoa से नहीं है, ये क्वेश्चन जो है ये मोलस्का से आ गया है। तो सिफेलोपोड्स जो क्लास के हैं बच्चों, तो क्लास सिफेलोपोडा के जो होते हैं ऐसे एनिमल्स होते हैं जिनमें जो फुट होता है वो उनके हेड से लगा होता है, सिफेलान से लगा होता है। तो इस प्रकार के एनिमल्स क्लास, अ, सिफेलोपोडा से बिलोंग करते हैं। तो इसमें जो आते हैं बच्चों वो कौन आते हैं, जैसे ऑक्टोपस की हम बात करें तो ऑक्टोपस जो होता है बच्चों ये किससे है, क्लास सिफेलोपोडा से होता है। तो ऑक्टोपस की जितनी भुजाएं होती है वो उनके सिर से लगी होती है, ठीक ना। तो इसमें ऑप्शन नंबर जो सही होगा वो कौन सा ऑप्शन सही होगा बच्चों, अ, foot is located on the head, C सही होगा। इसमें बच्चों ये गलत लगाया गया है, आंसर नंबर बी नहीं सही होगा क्योंकि सिफेलोथोरैक्स इसमें दिया गया है, बी सही है। तो बी का मतलब है कि head is fused with the thorax, head जब थोरैक्स से लगा होता है तो उसको हम सिफेलोथोरैक्स कहते हैं। और सिफेलोथोरैक्स जो होता है झींगा में, अर्थात जो पैलीमोन होता है, पैलीमोन सिफेलोथोरैक्स होता है, तो वो एक अलग चीज़ है। इसमें ये पूछ रहा है कि सिफेलोपोडा क्लास जो होता है उसमें ये होता है कि foot is located on the head, तो इसमें ऑप्शन नंबर सी सही होगा, ठीक। तो इसमें जो क्वेश्चन नंबर बी लगाया गया है ये इनकरेक्ट है, ठीक। आइए हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर तेरह। Phylum Protozoa is divided into four classes on the basis of, question फिर से रिपीट कर गया है, Phylum Protozoa को चार क्लास में डिवाइड किया गया है किसके आधार पर, तो मैंने अभी अभी बताया कि on the basis of the locomotory organelles के आधार पर, ठीक ना। तो यहाँ क्या दिया है, यहाँ क्वेश्चन दूसरा है न्यूक्लियर स्ट्रक्चर, दूसरा है लोकोमोशन स्ट्रक्चर, तीसरा है मोड ऑफ द रिप्रोडक्शन और चौथा है मोड ऑफ न्यूट्रिशन। तो सही है ऑप्शन नंबर बी सही है। लोकोमोटरी स्ट्रक्चर के आधार पर इनको क्या किया गया है, क्लास अ, अ, चार क्लास में क्या किया गया है, डिवाइड किया गया है। तो phylum Protozoa is divided on the basis of the locomotory organelles, option number B सही है।
आइए क्वेश्चन नंबर 14 की हम बात करते हैं। The main basis of the classification of Protozoa is, phylum Protozoa का मेन बेसिस जो क्लासिफिकेशन का है वो क्या है बच्चों? लोकोमोटरी डिवाइस। आप इसको रिमार्क कर लेंगे, ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है बच्चों। जो Phylum Protozoa का क्लासिफिकेशन है वो on the basis of the locomotory device के आधार पर, लोकोमोटरी स्ट्रक्चर के आधार पर या लोकोमोटरी ऑर्गेनल्स के आधार पर, कोई भी क्वेश्चन किसी भी प्रकार से पूछा जा सकता है। तो लोकोमोटरी डिवाइस या लोकोमोटरी स्ट्रक्चर या लोकोमोटरी ऑर्गेनल्स के आधार पर Phylum Protozoa को क्या किया गया है, क्लासीफाई किया गया है, इसमें अर्थात फोर क्लास में डिवाइड किया गया है। ठीक, आइए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 15। सिजगी कंडीशन फाउंड इन, सिजगी कंडीशन किसमें पाया जाता है? ठीक ना, तो इसमें जो सिजगी कंडीशन है बच्चों, इसमें क्या होता है कि जो ट्रोफोजॉइट्स होता है वो क्या होता है, डुप्लेक्स फॉर्म में ये भी होता है, ये आपस में जुड़े होते हैं, अर्थात पेयर अप, पेयरिंग अप होता है इनमें। जो सिजगी फॉर्म होता है इसमें क्या होता है, दो ट्रोफोजॉइट्स आपस में क्या किए रहते हैं, पेयरिंग किए रहते हैं, है ना। तो ये कंडीशन जो देखने को मिलेगा ये ग्रिगेरिना में मिलता है। किसमें मिलता है बच्चों? ग्रीगेरिना में। ऑप्शन नंबर कौन सही है? पहला ऑप्शन सही है, ग्रिगेरिना में ये सिजगी कंडीशन आपको देखने को मिलेगा, तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट सही है। ठीक, आइए अगला एसर्शन रीजन टाइप का क्वेश्चन ये भी है। Assertion A, Judged from the adult structure alone, the members of the subclass Suctoria would, uh, certainly, uh, be placed in a separate class of the Protozoa. Reason कह रहा है, आर रीजन में बता रहा है, it is only the viral, uh, uh, virtue, virtue of the fact of the development that they are united in a single class of the Ciliophora. सही है, दोनों सही है सर। इसमें जो सही ऑप्शन है बच्चों ऑप्शन नंबर 1 सही है। Both assertion and reason are true and R is the correct explanation of A, सही है, तो ऑप्शन नंबर ए सही है। आइए हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 17, सत्रहवें पर। Basal granules differs from the flagella in having. Basal granules जो होता है फ्लैजिला से डिफर है किस रूप में? पहला है 9 peripheral triplets and 2 central fibres, और दूसरा है 9 peripheral triplet with, uh, but without central fibre, fibres, और तीसरा है 9, uh, peripheral duplets, uh, duplets and 9 central fibre, और चौथा है ओनली, uh, 9 पेरिफेरल डुप्लेट्स। इसमें सही ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर ए, 9 पेरिफेरल ट्रिपलेट्स देखने को मिलता है और बीच में क्या होता है, सेंट्रल फाइबर्स देखने को मिलता है। अर्थात जो फ्लैजिलर पैटर्न होता है बच्चों वो कितना होता है, 9 प्लस 2 का फ्लैजिलर पैटर्न देखने को मिलता है। क्या होता है, 9 प्लस 2 फ्लैजिलर पैटर्न देखने को मिलता है। तो यही अंतर है। तो इसमें पहला ऑप्शन सही है, 9 पेरिफेरल ट्रिपलेट्स, अर्थात किनारे किनारे 9 पेरिफेरल ट्रिपलेट्स देखने को मिलते हैं और बीच में सेंट्रल फाइबर्स देखने को मिलता है। ठीक, तो 9 प्लस 2 का फ्लैजिलर पैटर्न इसमें देखने को मिलेगा, ऑप्शन नंबर 1 सही है। ठीक, आइए अगला हम देखते हैं, which class of Protozoa is totally parasite. Class Protozoa का कौन सा, Phylum Protozoa का कौन सा क्लास ऐसा है जो टोटली पैरासाइट होता है? तो इसमें ऑप्शन नंबर सी सही है, स्पोरोजोआ, अर्थात जिसमें मलेरियल पैरासाइट आते हैं, इस क्लास के जितने भी मेंबर्स होते हैं वो टोटली क्या होते हैं, इंडो पैरासाइट होते हैं, टोटली पैरासाइट्स होते हैं। तो इसमें क्लास सेक्टोरिया के जितने, Phylum Protozoa का क्लास सेक्टोरिया जो होता है बच्चों, वो टोटली क्या होता है, पैरासाइट होता है। सेक्टोरिया सॉरी क्या कहते हैं उसको, स्पोरोजोआ। तो क्लास स्पोरोजोआ जो होता है Phylum Protozoa का टोटली क्या होता है, इंडो पैरासाइट होता है। तो इसमें ऑप्शन नंबर कौन सा है, ऑप्शन नंबर सी सही है। ठीक, आइए क्वेश्चन नंबर 19 की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर 19 में क्या है कुछ, identify the true statement. True statement को आप आइडेंटिफाई करेंगे। पहला क्वेश्चन है, पहला ऑप्शन है प्रोटोजोआन्स आर मेनली हेटेरोट्रॉफ्स। दूसरा है water enters through the osculum in sponges. चौथा है, तीसरा है cnidoblast are located in the base of the hydra. और चौथा है ऑल ऑफ द ट्रू. इसमें जो सही है उसमें है option number A, protozoans are mainly heterotrophs. ये क्या होते हैं, हेटेरोट्रॉफ्स होते हैं, ठीक ना, अर्थात विषमभोजी होते हैं, डिफरेंट डिफरेंट मोड से अपना न्यूट्रिशन करते हैं, है ना। अर्थात मैंने अभी भी बताया कि सबसे ज़्यादा वेरिएशन प्रोटोजोआन्स में देखने को मिलेगा on the basis of locomotion, अर्थात लोकोमोशन में as well as the mode of nutrition, इन सब में क्या होता है, बहुत ज़्यादा वेरिएशन आपको देखने को मिलेगा। ठीक, तो इसमें ऑप्शन नंबर ए सही होगा। ठीक, आइए हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी बीस का। A class of the protozoans that contains only endoparasite. Phylum Protozoa का ऐसा कौन सा क्लास है जो टोटली इंडोपैरासाइट होता है? अभी अभी हमने बात किया फाइलम, Phylum Protozoa का क्लास स्पोरोजोआ जो होता है वो क्या होता है, टोटली इंडोपैरासाइट होता है, जिसमें क्या आते हैं, मलेरियल पैरासाइट देखने को मिलेंगे। तो Sporozoa is the totally parasite, totally endoparasite of the phylum Protozoa. ठीक, question number twenty one, contractile vacuole in protozoans mainly serves for. जो कंट्रेक्टाइल वैक्यूल्स होता है प्रोटोजोआन्स बच्चों, it is as like the kidney of the vertebrates. जिस प्रकार से वर्टिब्रेट्स के किडनी होते हैं, कंट्रेक्टाइल वैक्यूल्स किडनी अपना काम करता है, ठीक उसी प्रकार से कंट्रेक्टाइल वैक्यूल्स भी क्या होता है, प्रोटोजोआन लोअर जो प्रोटोजोआन्स हैं, जो लोअर एनिमल्स के रूप में प्रोटोजोआन्स पाए जाते हैं, उनमें क्या होता है बच्चों, जो कंट्रेक्टाइल वैक्यूल्स होता है वो क्या करता है, आस्मो रेगुलेशन की प्रक्रिया करता है। क्या है देखिए, आस्मो रेगुलेशन। तो आस्मो रेगुलेशन क्या होता है, शरीर में वाटर और साल्ट का जो एक कंटेंट है, जो कंसंट्रेशन, उसको मेंटेन करने का काम जो होता है उसको हम क्या कहते हैं, आस्मो रेगुलेशन कहते हैं। क्या कहते हैं, अर्थात वाटर एंड साल्ट का जो लेवल है उसको मेंटेन करने की प्रक्रिया को हम आस्मो रेगुलेशन कहते हैं। और ये आस्मो रेगुलेशन क्या है, कंट्रेक्टाइल वैक्यूल के द्वारा होता है प्रोटोजोआन्स में। तो आस्मो रेगुलेशन जिस प्रकार से हम लोगों में ये ऑस्मोरेगुलेशन की प्रक्रिया किडनी करती है, ठीक उसी प्रकार से लोअर एनिमल्स में ऑस्मोरेगुलेशन की प्रक्रिया कंट्रेक्टाइल वैक्यूल्स के द्वारा होता है। तो कंट्रेक्टाइल वैक्यूल्स अगर हम फंक्शन से बात करें तो फंक्शन में बिल्कुल वर्टिब्रेट किडनी जैसा कार्य करता है। तो क्वेश्चन ये भी पूछा जाता है कि contractile vacuole as like the vertebrate kidney, अर्थात जिस प्रकार से वर्टिब्रेट किडनी काम करता है ठीक उसी प्रकार से कंट्रेक्टाइल वैक्यूल काम करता है। जैसे हम लोगों में ऑस्मोरेगुलेशन की प्रक्रिया किडनी करता है, वैसे इनमें ऑस्मोरेगुलेशन की प्रक्रिया कौन करेगा? कंट्रेक्टाइल वैक्यूल। ऑस्मोरेगुलेशन है क्या? अर्थात वाटर और साल्ट के कंटेंट को बिल्कुल मेंटेन बनाए रखने की प्रक्रिया को ही हम क्या कहते हैं? ऑस्मोरेगुलेशन कहते हैं। ठीक, आइए क्वेश्चन नंबर 21 की बात करते हैं। Which are of the following is not a pathogenic flagellate, अर्थात इसमें कौन सा non sorry pathogenic, which one of the following is not a pathogenic flagellate, इसमें से कौन सा नॉन पैथोजेनिक फ्लैजिलेट होता है जिसकी वजह से कोई बीमारी काज नहीं होता है। पहला लिस्मानिया, दूसरा है जियार्डिया, जियार्डिया, तीसरा है ट्रिपेनोसोमा, चौथा है नॉक्टिलिका। तो सही ऑप्शन इसमें क्या होगा? नॉक्टिलिका, ऑप्शन नंबर डी सही होगा। बच्चों लिस्मानिया से क्या होता है? लिस्मानिया से निद्रालु रोग होता है जिसको हम क्या कहते हैं? अफ्रीकन स्लीपिंग सिकनेस कहते हैं। जियार्डिया सॉरी लिस्मानिया से जो होता है दमदम फीवर होता है जिसको हम काला काला जार कहते हैं। लिस्मानिया से क्या होता है? काला जार डिजीज होता है। जियार्डिया से क्या होता है? एक अ, अ, क्या होता है? डायरिया का प्रॉब्लम होता है। और इस जियार्डिया, इस जियार्डिया को हम क्या कहते हैं बच्चों? Grand old man of intestine कहते हैं। क्या कहते हैं? Grand old man of intestine के नाम से हम जानते हैं। और जियार्डिया जो बीमारी होती है वो क्या हो? इंटेस्टाइनलिस होता है, और इसलिए इसको हम जियार्डिया इंटेस्टाइनलिस भी कहते हैं। तो इंटेस्टाइन से जो डायरिया का प्रॉब्लम होता है वो जियार्डिया की वजह से होता है। तो आप एक बार रिमार्क कर लेंगे, लिस्मानिया से काला आजार होता है, जियार्डिया से डायरिया होता है, ट्रिपेनोसोमा से अफ्रीकन स्लीपिंग सिकनेस अर्थात निद्रालु रोग होता है, जबकि नॉटिलिका जो होता है इससे किसी प्रकार की कोई बीमारी कॉज नहीं होती है। आप इसको रिमार्क कर लेंगे। अगला है 23, bioluminescence is exhibited by, bioluminescence is exhibited by, पहला है सिरेटियम, दूसरा है टॉक्सोप्लाज्मा, पैरामीशियम और प्लाज्मोडियम। तो इसमें पहला जो ऑप्शन है वो सही है, सिरेटियम। सिरेटियम क्या होता है? एक बायो, बायो, बायोल्यूमिनेसेंस को एग्जिबिट करता है, अर्थात इसमें दीप्तिकरण होता है, अर्थात जिस प्रकार से लाइटिंग की प्रक्रिया देखने को मिलती है। तो Ceratium is responsible for the bioluminescence, पहला ऑप्शन सही है। अगला क्वेश्चन है, काला आजार इज ट्रांसमिटेड बाय, काला आजार किसकी वजह से ट्रांसमिट होता है? तो अभी अभी हम लोगों ने बात किया था बच्चों, काला आजार जो किसकी वजह से होता है? लिस्मानिया की वजह से होता है, अर्थात लिस्मानिया से कौन सी बीमारी होती है? काला आजार होता है। और ये किससे होता है? पहला ऑप्शन है सीसी फ्लाई, जिसको हम क्या कहते हैं? ग्लोसिना पल्पेलिस भी कहते हैं। दूसरा है ड्रैगन फ्लाई, तीसरा है सैंड फ्लाई और चौथा है फ्रूट फ्लाई। तो ये बीमारी जिसकी वजह से होता है वो बीमारी वो कौन सा है? ऑप्शन नंबर सी सही है। इसको हम क्या कहते हैं? सैंड फ्लाई, या जिसको हम फ्लेबोटोमस भी कहते हैं। क्या कहते हैं बच्चों? फ्लेबोटोमस। तो फ्लेबोटोमस की वजह से, सैंड फ्लाई की वजह से काला आजार होता है। जबकि जो सीसी फ्लाई है उसको हम क्या कहते हैं? ग्लोसिना पल्पेलिस। इससे जो बीमारी होती है उसको हम क्या कहते हैं? अफ्रीकन स्लीपिंग सिकनेस कहते हैं। तो इसमें जो ऑप्शन सही होगा काला आजार के लिए कौन है बच्चों? Kala azar is caused by the Leishmania, ठीक ना। और ये क्या होता है, ये हम इसको हम क्या कहते हैं, सैंड फ्लाई की वजह से होता है। तो सैंड फ्लाई इसका क्या है, अर्थात ट्रांसमिशन जो होता है, फैलाने का जो कारण बनती है वो कौन बनती है, सैंड फ्लाई। कॉजिटिव ऑर्गेनिज्म कौन है, कॉजिटिव ऑर्गेनिज्म का नाम है लिस्मानिया, और बीमारी का नाम क्या है, काला आजार। ठीक, it is so much important. तो अब क्वेश्चन नंबर 25 की बात करते हैं, 25। Contractile vacuole is present in, contractile vacuole पाया जाता है किस में? पहला है अमीबा, दूसरा है यूग्लिना, तीसरा है पैरामीशियम, चौथा ऑल ऑफ these. तो जितने भी प्रोटोजोआन्स हैं ये तीनों का नाम सही है बच्चों। अमीबा में भी कंट्रेक्टाइल वैक्यूल पाया जाता है, यूग्लिना में पाया जाता है, पैरामीशियम में, इन तीनों में सही है, तो ऑप्शन नंबर डी सही होगा। कंट्रेक्टाइल वैक्यूल किस में पाया जाता है? ऑल ऑफ these. ठीक, तो इन सब में क्या होती है, कंट्रेक्टाइल वैक्यूल पाई जाती है, which is responsible for the osmoregulation. ठीक, आइए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 26 के। The correct statement for contractile vacuole of amoeba is, पहला है systole is gradual but diastole is sudden, गलत है। दूसरा है systole is sudden but diastole is gradual, बहुत सही है। सिस्टोल जो होता है बच्चों, it is a type of the contraction. Systole का मतलब होता है कॉन्ट्रैक्ट करना, सिकुड़ जाना, और सिकुड़ने की प्रक्रिया क्या होती है, बहुत तेजी से होती है, सडन होती है, अकस्मात क्या होती है, कॉन्ट्रैक्ट कर जाती है। और डायस्टोल की प्रक्रिया क्या होती है, ग्रेजुअली होती है, धीरे धीरे होती है। तो आप इसको रिमार्क कर लेंगे, सिस्टोल माने होता है कंट्रैक्शन और डायस्टोल माने होता है रिलैक्सेशन। तो रिलैक्स होने की प्रक्रिया जो होती है ग्रेजुअल होती है, धीरे धीरे होती है, जबकि सिस्टोल की प्रक्रिया क्या होती है, सडनली होती है। तो ये कंट्रेक्टाइल वैक्यूल में जो देखने को मिलेगा, ऑस्मो रेगुलेशन की प्रक्रिया में जो अमीबा में कंट्रेक्टाइल वैक्यूल्स होता है उसमें सिस्टोल बहुत सडनली होता है, बहुत तेजी से होता है, कॉन्ट्रैक्ट बहुत तेजी से होता है, जबकि डायस्टोल की प्रक्रिया बहुत ही क्या होती है, ग्रेजुअली होती है, धीरे धीरे होती है। तो इसमें ऑप्शन नंबर बी सही होगा। ठीक, अगला हम बात करते हैं 27, polymorphism forms are found during the life cycle of. Polymorphism माने होता है बहुरूपता, अर्थात जो बहुरूपता देखने को मिलेगा वो किसकी लाइफ साइकिल में देखने को मिलता है। पहला है एंटीबा हिस्टोलिटिका, दूसरा है ट्रिपेनोसोमा, तीसरा है यूग्लिना और चौथा है बैलेंटिडियम। तो इसमें जो सही ऑप्शन होगा बच्चों वो ऑप्शन नंबर बी सही होगा, ट्रिपेनोसोमा। ट्रिपेनोसोमा में पॉलीमॉर्फिज्म आपको देखने को मिलेगा। हमारे, मैंने बताया कि हमारे प्लेलिस्ट में जाइए और हमारे प्लेलिस्ट में आप जब जाकर देखेंगे तो उसमें आपको पैरासिटोलॉजी में ये देखने को मिलेगा कि ट्रिपेनोसोमा में बहुरूपता देखने को मिलता है। तो इसके बहुत सारे, इसके बॉडी के बहुत सारे सिलेंडर फॉर्म हो जाते हैं, साठ सिलेंडर फॉर्म हो जाते हैं। ठीक, तो इसमें मैंने इसको बताया है, तो आप जाकर उसमें देखेंगे तो इसके बॉडी के क्या होते हैं, बहुरूपता देखने को मिलती है, पॉलीमॉर्फिज्म देखने को मिलता है। तो ऑप्शन नंबर बी सही है। आइए बात करते हैं 28, which of these is the triploblastic animals. इसमें से कौन ट्रिप्लोब्लास्टिक एनिमल्स होते हैं? ऑप्शन दिया है, पहला है हिरुडिनेरिया, दूसरा है स्कैरिस, तीसरा है टीनिया सोलियम, चौथा ऑल ऑफ these. तो बच्चों आप इसमें ऑप्शन नंबर डी सही करेंगे। क्यों? क्योंकि मैंने बताऊं कि एस्केलमेंथीज, प्लेटीहेलमिन्थीज के ऊपर के जितने भी ऑर्गेनिज्म हैं, फाइलम प्लेटीहेलमिन्थीज के ऊपर के जितने भी ऑर्गेनिज्म होंगे, जितने भी फाइलम होंगे, सब में ट्रिप्लोब्लास्टिक ऑर्गेनिज्म, सब ट्रिप्लोब्लास्टिक ऑर्गेनिज्म होते हैं। इसके पहले आप प्रोटोजोआ पोरीफेरा एंड सिलेंट्रेटा में अगर बात करेंगे तो ये ट्रिप्लोब्लास्टिक एनिमल्स नहीं होते हैं, लेकिन अगर हम बात प्लेटी हेलमिन्थीज के ऊपर की करेंगे, ऊपर के ऑर्डर में बात करते हैं तो सब ट्रिप्लोब्लास्टिक एनिमल्स होते हैं, जिसमें जर्म लेयर के रूप में इक्टोडर्म, मीजोडर्म और इंडोडर्म पाया जाता है। तो इनमें तीनों जर्म लेयर देखने को मिलेगा। कौन कौन? इक्टोडर्म, मीजोडर्म एंड इंडोडर्म। तो जिसमें तीनों जर्माइनल लेयर देखने को मिलता है उसको हम क्या कहते हैं? ट्रिप्लोब्लास्टिक एनिमल्स कहते हैं। तो इसमें हिरुडिनेरिया भी सही होगा, एस्केरिस भी सही होगा, टीनिया सोलियम भी सही होगा। तो ये सब जितने हैं ये सब क्या है, प्लेटी हेलमिन्थीज के ऊपर के ऑर्डर में देखने को मिल रहे हैं। तो ऑप्शन नंबर डी सही होगा। आइए बात करते हैं twenty nine. Which one of the following protozoans is not an example of the endoparasite. इसमें से कौन है जो इंडोपैरासाइट से बिलोंग नहीं करता है? तो पहला है ट्राइकोमोनास टिनैक्स, दूसरा है प्लाज्मोडियम वाइवेक्स, तीसरा है लिस्मानिया डिनोमनी और चौथा है हाइड्रोमीबा हाइड्रेक्सिना। तो ऑप्शन नंबर डी सही होगा। ठीक, ये है क्या है, ये इंडोपैरासाइट नहीं है। और ये जितने ऊपर तीनों देखे हैं Trichomonas tenax, Plasmodium vivax, Leishmania donovani, ये सब क्या होते हैं, ये सब पैरासाइट होते हैं। अर्थात ये इंडोपैरासाइट्स के रूप में होते हैं, लेकिन जो डी में ऑप्शन में है वो आपका जैसे हाइड्रोमीबा, ये क्या होता है, ये इंडोपैरासाइट नहीं होता है। ठीक, तो ऑप्शन नंबर डी सही है। ट्वेंटी नाइन के बाद आइए थर्टी की बात करते हैं। Amoeba limax move by, amoeba limax किसके द्वारा मूवमेंट करता है? तो पहला ऑप्शन है एक्सो, एक्सोपोडिया, दूसरा है फिलोपोडिया, तीसरा है लोपोपो, लो, लोबोपीडिया और चौथा है राइजोपोडिया। तो इसमें ऑप्शन नंबर सी सही है, लोबोपोडिया। बच्चों ये भी हमारा इंडोपैरासाइट में ही दिया गया है। आप जाएंगे इंडोपैरासाइट, आप अगर देखें पैरासिटोलॉजी में, तो पैरासिटोलॉजी में मैंने उस अपने लेक्चर में ये भी हमने डिस्क्राइब किया हुआ है। ठीक, तो उसको आप देख लेंगे वीडियो सेगमेंट्स में जाकर। ठीक, आइए अब हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी वन का। Classification of protozoa is based on, फिर से क्वेश्चन वही है कि क्लासिफिके प्रोटोजोआ का क्लासिफिकेशन किसके आधार पर आधारित है, तो वो ऑप्शन नंबर डी सही है, लोकोमोटरी ऑर्गेनल्स के आधार पर। तो on the basis of the locomotory organelles phylum Protozoa are classified. Phylum Protozoa को लोकोमोटरी ऑर्गेनल्स के आधार पर क्या किया गया है, क्लासीफाई किया गया है। यहाँ आप देखेंगे सब कुछ दिया गया है। तो यहाँ देखिए किसी किसी में सीडोपोडिया पाया जाता है, किसी में फ्लैजिला पाया जाता है, किसी में सिलिया पाया जाता है, ठीक ना। और किसी किसी में ऐसा होता है कि लोकोमोटरी ऑर्गेनल्स नहीं होता, जैसे क्लास स्पोरोजोआ की बात करें तो वहाँ को लोकोमोटरी ऑर्गेनल्स देखने को नहीं मिलता है। अगला है locomotory organelles are absent in the class, आ ही गया। जैसा कि मैंने बताया कि Phylum Protozoa के किस क्लास में लोकोमोटरी ऑर्गेनल्स का टोटली अभाव होता है, तो पहला है क्लास स्पोरोजोआ, दूसरा सिलिएटा, तीसरा है क्लास राइजोपोडा, चौथा है फ्लैजिलेटा। जिसमें ऑप्शन नंबर ए सही होगा, अर्थात क्लास स्पोरोजोआ के जितने भी मेंबर्स होते हैं in the form of the Plasmodium, जो, जो मलेरियल पैरासाइट होते हैं उनमें स्पोरोजोआ अर्थात वो क्लास स्पोरोजोआ से बिलोंग करते हैं और उसमें लोकोमोटरी ऑर्गेनल्स नहीं पाया जाता है। ठीक, तो ऑप्शन नंबर ए सही होगा। आइए बात करते हैं thirty three, Hyaline cap of the pseudopodium of amoeba is mass made up of. जो हाइलाइन कैप होता है बच्चों, ये स्यूडोपोडिया, जो हाइलाइन कैप होता है ये स्यूडो, जहाँ हमारा जो अमीबा का प्रचलन अंग होता है, जो स्यूडोपोडिया होता है, वो, वो वहाँ आप देखेंगे तो हाइलाइन कैप देखने को मिलता है। और ये हाइलाइन कैप कौन बनाता है? ये जो इंडोडर्म होता है, इंडो सॉरी वो इक्टोडर्म होता है, इक्टोप्लाज्म जिसको कहते हैं, इक्टोप्लाज्म जो होता है वो हाइलाइन कैप बनाने का काम करता है। तो जैसा कि आप देखेंगे इक्टोप्लाज्म मीजो और इंडो इंडोप्लाज्म होता है। तो इंडोप्लाज्म, अभी साल जेल थ्योरी आप जो जानेंगे तो साल जेल थ्योरी में भी ये होता है कि जो जेल का फॉर्मेशन होता है वो कौन करता है, वो इक्टोप्लाज्म करता है, लेकिन जो सॉल का फॉर्मेशन होता है वो कौन करता है, इंडोप्लाज्म करता है। तो ये जो है हाइलाइन कैप किसके द्वारा बनाया जाता है, ये इक्टोप्लाज्म के द्वारा बनाया जाता है। यही इक्टोप्लाज्म जो बाहर का किनारा होता है उसका प्लाज्मा लेमा, जो अमीबा का प्लाज्मा लेमा होता है, प्लाज्मा लेमा के जस्ट बाद क्या होता है, इक्टो इक्टोप्लाज्म होता है और इसके बाद इंडोप्लाज्म होता है। तो इक्टोप्लाज्म का ही काम होता है हाइलाइन कैप का बनाना। और ये कहाँ होता है, जहाँ स्यूडोपोडिया होता है, जो प्रचलन अंग होते हैं उन्हीं के उन्हीं के पास में क्या होता है, हाइलाइन कैप होता है। और it is made by ectoplasm. तो इसमें ऑप्शन नंबर ए सही है, ठीक। तो कौन बनाता है, hyaline cap is made up of ectoplasm, पहला ऑप्शन सही है, ठीक। आइए इसको हम फिगर के माध्यम से आपको बता देते हैं। यहाँ आप देखिए, ये देखिए, यहाँ देखिए, ये है इंडोप्लाज्म और ये है इक्टोप्लाज्म, ठीक। तो अंदर अंदर का जो होता है उसको हम इंडोप्लाज्म कहते हैं, बाहर का जो होता है उसको हम इक्टोप्लाज्म कहते हैं, ठीक। और इधर आप देखेंगे, ये देखिए प्लाज्मा सॉल, अंदर वाला जो इंडोप्राइस इंडोप्लाज्म होता है उसको हम क्या कहते हैं, प्लाज्मा सोल, और जो बाहर वाला होता है उसको हम क्या कहते हैं, प्लाज्मा जेल। और ये स्यूडोपोडिया है, तो स्यूडोपोडिया और आपको हम दिखा दें कैप, ये आप देखेंगे एक्टोपैरासाइट कहाँ गया, कहाँ गया, ये स्यूडोपोडिया है बच्चों, यही कैप का फॉर्मेशन होता है, इसमें फिगर में नहीं दिया गया है। ये जो स्यूडोपोडिया है यही क्या होता है, कैप बन जाता है, ठीक। यहाँ तो इसको हम क्या कहते हैं, ये हम हाइलाइन कैप कहते हैं। तो हाइलाइन कैप जो होता है स्यूडोपोडिया के, स्यूडोपोडिया जहाँ होता है वहीं हाइलाइन कैप बनता है, और इसको कौन बनाता है, इक्टोप्लाज्म बनाता है, ठीक। तो इस फिगर में स्पष्ट नहीं दिया है, वो फिगर इसमें नहीं है, ठीक बच्चों। तो आप जान लीजिए कि इसको कौन बनाता है, इक्टोप्लाज्म के द्वारा वो हाइलाइन कैप बनता है, जो कहाँ बनता है, बिल्कुल जहाँ स्यूडोपोडिया होता है वहाँ ये बनता है, ठीक। आइए हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर के विषय में। करेक्ट फॉर अमीबा, पहला दिया गया है जूट्रॉपिक, दूसरा है लैक्टिक, लेंटिक और दूसरा तीसरा है ए सेलुलर और चौथा है किंगडम मोनेरा। तो बच्चों इसमें जो Phylum Protozoa है, अमीबा जो होता है, ये क्या होता है, ये जूट्रॉपिक भी, जूट्रॉपिक का मतलब होता है होलोजोइक। अभी अभी जो हम लोग बात कर रहे थे होलोजोइक जो जंतु सम होता है उसी को हम क्या कहते हैं, जूट्रॉपिक भी कहते हैं। तो ये होलोजोइक होता है, अभी अभी आप लोगों ने पढ़ा, तो ये होलोजोइक या जूट्रॉपिक होता है। दूसरा ये लेंटिक होता है, ठीक है ना, ये लेंटिक भी देखने को मिलता है। और ये ए सेलुलर, अर्थात तीनों ऑप्शन सही है। ए सेलुलर के रूप में इसलिए कहा जाता है कि यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म होता है, इसलिए हम इसको ए सेलुलर भी कह सकते हैं, ठीक। तो इसमें तीनों ऑप्शन सही है, तो ए बी सी सही होगा, ऑप्शन नंबर सी सही है। तो ये कह रहा है अमीबा के लिए कौन सही है, अमीबा किंगडम मोनेरा से नहीं बिलोंग करता है। इसमें डी वाले ऑप्शन देखिए कि दिया है किंगडम मोनेरा, तो ये किंगडम मोनेरा नहीं बल्कि किंगडम प्रोटिस्टा से बिलोंग करता है, तो डी ऑप्शन गलत है और ये तीनों सही हैं। जियोट्रॉपिक का मतलब होता है जंतु सम, अर्थात होलोजोइक भी होता है, लेंटिक भी होता है और ए सेलुलर या यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म में होता है। तो इसमें तीनों ऑप्शन सही है, A B and C is correct, ठीक। आगे आगे आइए बात करते हैं thirty five. One reason for putting protozoa under kingdom Animalia is that they are, कह रहा है कि कोई एक कारण जिसकी वजह से uh, ये प्रोटोजोआ को एनिमलिया किंगडम में रखा गया था, क्यों? तो ये ये एनिमलिया किंगडम में है या पहले इसको एनिमली किंगडम में ही रखा गया था, बाद में इसको किंगडम प्रोटिस्टा में किया गया है। तो ये क्यों रखा गया, अर्थात हम इसको एनिमल्स भी कह सकते हैं किसके आधार पर। पहला है मोबाइल सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, तीसरा है मेनली हेट्रोट्रॉपिक और चौथा है पैरासाइट। तो ये क्यों एनिमल्स का सबसे यूनिक कैरेक्टरिस्टिक फीचर क्या होता है, कोई भी जंतु वो होता है, जंतुओं प्लांट, अगर हम जंतुओं पौधों के बीच में अगर हम ये देखें, डिफ्रेंशिएट करके देखें तो एक जंतु पौधे से किस प्रकार से भिन्न है, इनमें क्या होता है, ये मोबाइल होते हैं, अर्थात एक स्थान से दूसरे स्थान तक जाते हैं। तो एनिमल इनको कहने का वजह क्या था कि ये मोबाइल होते हैं, अर्थात एक स्थान से दूसरे स्थान तक जाते हैं। तो अमीबा को आ, ये क्या प्रोटोजोआ को एनिमल किंगडम में रखने का मेन प्रयोजन क्या था कि ये मोबाइल होते हैं, अर्थात एक स्थान से दूसरे स्थान तक जा सकते हैं, गतिशील होते हैं, अर्थात गतिशीलता की वजह से इसको किंगडम एनिमलिया में रखा गया था, ठीक। अगला है fixation papillae is found in, जो फिक्सेशन पैलिलिक है ये किस में पाया जाता है, ठीक। तो पहला ऑप्शन है टॉर्नेरिया लार्वा में, दूसरा है ट्रोकोफोर लार्वा में, तीसरा है ग्लोचिडियम लार्वा में और चौथा है एसिडियन लार्वा में, ठीक। तो ये जो फिक्सेशन पैपली होता है बच्चों, ये फिक्सेशन पैपली किस में देखने को मिलेगा, option number D ascidian larva, जिसको हम सी स्क्विड्स भी कहते हैं, समुद्री पिचकारी, अर्थात सी स्क्विड्स किसको कहते हैं, समुद्री पिचकारी, अर्थात इसको हम एसिडियन लार्वा के रूप में जानते हैं। तो एसिडियन लार्वा में क्या करता है, फिक्से, फिक्सेशन पैपली देखने को मिलता है। ये बच्चों ये भी Phylum Protozoa से इतर हो गया है, तो आप इसको यहाँ भी सॉल्व कर लेंगे, ये Phylum Protozoa से बिलोंग नहीं करता है। तो इसमें जो फिक्सेशन पैपली आपको देखने को मिलेगा, ये fixation papillae ascidian larva in the form of the जो सी स्क्विड्स होते हैं, सी स्क्विड्स में ये देखने को मिलेगा, ठीक। आइए अब हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर Question number thirty seven, sol gel theory to explain locomotion in amoeba was propounded by. फिर से क्वेश्चन रिपीट कर गया है कि सॉल जेल थ्योरी जो अमीबा में लोकोमोशन के लिए बताया गया था, इसने किसके द्वारा दिया गया? तो देखिए वहाँ हाइमेन था, सबसे पहले हाइमेन ने उसको प्रपोज प्रोफाउंड किया था, लेकिन बाद में मार्ट मास्टर मार्टिन ने भी इस पर काम किया था। तो इसमें चूंकि हाइजीन का नाम, हाइमन का नाम नहीं है, इसलिए यहाँ ऑप्शन नंबर सी सही होगा, मास्ट एंड प्लांटिन। तो मास्ट एंड प्लांटिन भी सॉल जेल थ्योरी के विषय में क्या किया था, उन्होंने अपना मत दिया था। तो सबसे पहले अगर क्वेश्चन में हाइमेन भी है तो पहला ऑप्शन सही होगा हाइमेन, अगर हाइमेन नहीं है तो मास्ट एंड मार्टिन भी, पार्टिन भी इसमें सही है। तो ऑप्शन नंबर सी सही है, ठीक, थर्टी सेवन का ऑप्शन नंबर सी। यहाँ देखिए दिया गया sol gel theory was, sol gel theory of amoeba is given by Hyman, सबसे पहले हाइमन ने दिया था, supported by the Moss and Partin. तो मास्ट एंड पार्टिन ने इसको क्या किया था, सपोर्ट किया था, ठीक। तो सबसे पहले पहला ऑप्शन क्या होगा, हाइमन अगर रहता है तो हाइमन, अगर नहीं हाइमन का नाम रहता है तो मास्ट एंड पार्टिन ने इसको क्या किया था, अर्थात वो भी इसमें सहयोग दिए थे। Which are the following is the shield amoeba, इसमें से कौन जो होता है सील्ड अमीबा के रूप में जाना। सील्ड अमीबा का मतलब ये होता है कि जिनका बॉडी जो होता है एक प्रकार के कवर, एक प्रकार से कवच से ढका होता है, ठीक ना। और उस, उ, वो, वो कौन से अमीबन, अमीबा होते हैं, वो कौन से प्रोटोजोआन्स होते हैं, वो कौन सा अमीबा है जिसका बॉडी किसी कवच से, किसी सेल से ढका होता है। तो आइए बात करते हैं, पहला है आर्सेला, दूसरा है अमीबा प्रोटियस, और तीसरा है क्वायस कैरोलिनसिस, और चौथा है अमीबा लाइमेक्स। तो इसमें पहला ऑप्शन सही होगा, ऑप्शन नंबर फर्स्ट ऑर्सेला। तो ऑर्सेला के ऊपर जो होता है एक प्रकार का कवच, कवच पाया जाता है जिसको हम क्या कहते हैं, टेस्ट कहते हैं। क्या कहते हैं, टेस्ट। तो test is a type of the cell, एक प्रकार का सेल है, एक कवच होता है जो उनको क्या करता है, कवर्ड करने का काम करता है, ठीक। अर्थात इसको हम क्या कहते हैं, इसको हम टेस्टेट भी कहते हैं। तो ये ऑप्शन नंबर फर्स्ट सही है। और सेला एक ऐसा अमीबंस होता है जिसके ऊपर क्या पाया जाता है, सेल टेस्टेड के रूप में कवर पाया जाता है जो इनको कवर्ड करने का काम करता है, ठीक। तो it is all about the thirty eight questions, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे थर्टी एट क्वेश्चन। अभी इसके विषय में हम बच्चों, अभी Phylum Protozoa के बहुत सारे क्वेश्चन हैं, कम से कम ढाई तीन सौ क्वेश्चन हम आपको सॉल्व कराएंगे। अभी एक एक अलग अलग स्पेसिमेन के विषय में हम बात करेंगे। अभी हम एंटीबायोटिक हिस्टोलिटिका की बात करेंगे, फिर यूग्लिना को अलग से सॉल्व कराएंगे, पैरामीशियम को सॉल्व कराएंगे, बहुत सारे मलेरियल पैरासाइट्स को सॉल्व कराएंगे। तो इस प्रकार से भी हर एक का अलग, हर एक, हर एक स्पेसिमेन को अलग अलग हम डिस्कस करेंगे। तो आज के वीडियो में बच्चों बस इतना ही, क्योंकि वीडियो बहुत लंबा होता जा रहा है। उम्मीद है ये लेक्चर आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। बच्चों अगर किसी प्रकार का कोई कमेंट हो, किसी प्रकार का कोई सुझाव हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। अगर ये वीडियो बहुत आ, आप लोगों को पसंद हो तो ज़्यादा से ज़्यादा हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें अपने यार दोस्तों में, जिससे उनकी भी तैयारी सुचारू रूप से चल सके। तो मिलते हैं बच्चों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट सेगमेंट के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।